Hello learners, this is Priya Barnwal and welcome back to We Learning. तो हमने capital budgeting की टेक्निक स्टार्ट करा था, तो उसी को कंटिन्यू करते हुए आज मैं आपको बताऊंगी modified internal rate of return. Like हमने लास्ट की क्लास में देखा था, हम जब IRR कर रहे थे बहुत सारी कमियां थी IRR में, राइट। तो उन कमियों को हटाने के लिए, उनको मॉडिफाई करने के लिए लाया गया हमारा modified internal rate of return MIRR method. Okay, ये भी आपका मॉडर्न मेथड है, डिस्काउंटेड टेक्निक है, ये भी आपका capital budgeting का। तो इसको हम डिटेल में देखेंगे आज की क्लास में, और हम करेंगे relation between MIRR and IRR। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चंस तो मेनली आपके रिलेशन से ही उठकर आते हैं, तो मैंने जितने में भी लास्ट में मैं रिलेशन बताती हूँ तो वो जितने भी रिलेशंस बताई हूँ उनको आप नोट डाउन करके रख लो, क्योंकि वो आपके एग्जाम में उठकर आएगा। ओके, और आप मेरे चैनल पे न्यू हो देन प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, hit the bell icon also so that आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहे मैं जब भी न्यू क्लासेस लगाऊं। ओके, तो चलो without further delay let's begin the class. तो देखो, हम पहले IRR समझेंगे। ओके, हमने समझा है लास्ट की क्लास में, बट हम एक ओवरव्यू लेकर चलेंगे और प्रॉब्लम्स देखेंगे, तभी जब आप MIRR करोगे ना तो आप रिलेट कर पाओगे दोनों चीज़ों को। ओके, तो एक ओवरव्यू ले लेते हैं IRR की। IRR क्या होता है? Internal rate of return. Okay, तो ये वो रेट ऑफ रिटर्न है जहां अपना NPV, अपने प्रोजेक्ट का NPV ज़ीरो होता है। ओके, ये वो रेट है जिस पे आपको रिटर्न मिलता है। ओके, तो ये इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न आपका मार्केट को कंसीडर नहीं करके चलता। ये चीज़ें हमने देखा, राइट। अब हम देखते हैं प्रॉब्लम्स क्या थे इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न में। तो प्रॉब्लम, फर्स्ट प्रॉब्लम तो ये थी कि ये री इन्वेस्टमेंट ही कर रहा था IRR पे। ओके, IRR में बोल रहा था कि जब हम री इन्वेस्ट भी करेंगे, ओके, हमें जो इनफ्लोज आए हैं फिर जब हम उसको री इन्वेस्ट भी करेंगे तो वो भी अपना IRR रेट पे ही होगा, reinvested at the same rate of return as that of the project that generated them. Okay, जिस पे प्रोजेक्ट को जनरेट करा है फिर जब री इन्वेस्ट भी करेंगे तो उसी पे करेंगे, ये बोलता था। अब क्यों करेंगे, क्या था, वो पूरी कहानी मैंने पिछले क्लास में बताई है, आपने नहीं देखा तो आप उस क्लास को पहले देखो, क्योंकि कंसेप्ट क्लियर होना ज़रूरी है, वो होगा फिर ही आपको MIRR समझ आएगा अच्छे से। तो ओके, तो ये री इन्वेस्टमेंट का की बात करता था सेम रेट पे। और दूसरा इसमें ये प्रॉब्लम है कि ये आपका अज्यूम करके चलता था, लाइक आपको रेट्स निकालने हैं ना, तो आप रेट्स कैसे निकालोगे, फिर आप अज्यूम कर करके चलोगे बार बार hit and trial method, right. आप ट्राई, ट्रायल कर करके, ट्राई कर करके देख रहे होते हो कि कौन सा मेरा रेट सही जाएगा, किस पे मेरा NPV ज़ीरो आएगा, ये आप देखते थे।
इसकी वजह से प्रॉब्लम क्या आ रही थी कि IRR बहुत सारा मिल जा रहा था हमें, है ना। तो more than one IRR can be find for projects, ये प्रॉब्लम आ रही थी। तो अब इन दो प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए लाया गया हमारा MIRR। अब देखो ये फॉर्मूला है अपना IRR का, मैंने बताया था आपको N P V, N P V जब ज़ीरो होता है तभी आपका IRR निकलता है, राइट। तो कुछ नहीं है, बस एन पी वी का जो फॉर्मूला है ना अपना, एन पी वी का जो फॉर्मूला है वही लगाना है बस। आंसर आपका ज़ीरो अगर आता है तो वो हो जाएगा आपका IRR। क्लियर? अब IRR समझ लिया हमने, प्रॉब्लम देख लिए। अब हम करेंगे MIRR। क्या है MIRR? तो ये मॉडिफाइड फॉर्म है आपका IRR का, मॉडिफाइड फॉर्म है। अब इसमें क्या है, तो it presumes that constructive cash flows are reinvested to the company's cost of capital. अब MIRR में बोलता है कि वो IRR जो बोल रहा था कि इन्वेस्ट, री इन्वेस्टमेंट भी हम IRR पे ही करेंगे, ओके, सेम रेट पे करेंगे, वो गलत है। MIRR बोलता है कि नहीं, अब कॉस्ट ऑफ कैपिटल पे अगर आप करते हो री इन्वेस्टमेंट तो वो सही है। तो ये री इन्वेस्टमेंट की बात किस रेट पे करता है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल पे। याद रहेगा आपको, री इन्वेस्टमेंट किस में होता है, इसका कॉस्ट ऑफ कैपिटल पे होता है। अब ये IRR में बहुत सारा डेवलपमेंट लेकर आया, तो क्या थी वो डेवलपमेंट, क्या चेंजेस हुई थी, तो बहुत सारे IRR, different IRR is deleted, बहुत सारे I R, IRR जो थे वो डिलीट हो गए, मतलब उनको वैनिश कर दिया गया, ख़त्म कर दिया गया। दूसरा, it checks reinvestment price issue, जो री इन्वेस्टमेंट प्राइस इशू था ना अपना, जो हम सेम रेट पे करते थे, उसको हटा दिया गया। ओके, अब डिसीजन क्राइटेरिया क्या है MIRR में, आई होप आपको I-, MIRR समझ आ गया हो। अब हम डिसीजन क्राइटेरिया देखते हैं, कैसे हम डिसीजन लेते हैं MIRR के केस में। तो फर्स्ट है आपका, अगर आपका MIRR, आपके प्रोजेक्ट का MIRR expected return से ज़्यादा हो तो आपका इन्वेस्टमेंट अट्रैक्टिव कंसीडर किया जाएगा। ओके, मतलब आप बेनिफिट में हो ऐसा माना जाएगा। अब ये क्या बोल रहा है, एक्सपेक्टेड रिटर्न। अब MIRR में हम देखते हैं ना, कॉस्ट ऑफ कैपिटल के साथ हम डी-, डील करते हैं, तो ऑब्वियसली कॉस्ट ऑफ कैपिटल के साथ डील कर रहे हैं तो हमारा हमेशा मोटिव क्या रहेगा, मेरा रिटर्न कॉस्ट ऑफ कैपिटल से ज़्यादा रहे, है ना। तो इसलिए हम इसमें देखते हैं डिसीजन क्राइटेरिया मेरा यही होता है कि जो मेरा MIRR है प्रोजेक्ट का, वो अगर एक्सपेक्टेड रिटर्न जितना मैं रिटर्न कर रही हूँ, अब कोई भी बंदा हो तो वो चाहता है ना कि मेरा कॉस्ट ऑफ कैपिटल एटलीस्ट मैंने जितना लगाया उससे ज़्यादा ही मुझे मिले, है ना, एटलीस्ट उतना तो मिल ही जाए भाई। और अगर उससे ज़्यादा मिलता है तो आपकी प्रोजेक्ट अच्छी है, आप बेनिफिट में हो।
ओके, तो ये डिसीजन क्राइटेरिया है। एंड अगर आपके पास म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रोजेक्ट है, मतलब आपके पास दो तीन ऑप्शंस हैं, दो तीन इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं एंड लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, तो आप किसी एक पे जाओगे, है ना, और एक पे जाओगे तो भाई दूसरा तीसरा तो आपका छूट ही जाएगा प्रोजेक्ट, है ना। तो जब हमारे पास बहुत सारे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ होंगे तो हम क्या करेंगे, तो जो मेरा highest M R M I R R होगा ना, वो ज़्यादा अट्रैक्टिव होगा, उस पर मैं जाऊंगी। ओके, तो वो वाला एम IRR हम सेलेक्ट करते हैं जब हमारे पास म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रोजेक्ट्स होते हैं। नाउ अभी देखो फॉर्मूला क्या है एम IRR का, तो ये है आपका एन। एन क्या डिनोट करता है आपका टाइम पीरियड, ओके, ईयर्स को। तो N under root F V C V, F V C V क्या, C F, sorry, F V C F. अब ये क्या है, तो ये है आपका future value of cash flow. Okay, cash flows जो हो रहे हैं आपको उस पर, और जो फ्यूचर वैल्यू पे जो आपको कैश फ्लो आएगा ना, वो इसमें लेते हैं हम। ओके, ऊपर वो आता है और नीचे आता है आपका present value of cash flows. और फ्यूचर वैल्यू जो है आपका वो पॉजिटिव कैश फ्लोज को कंसीडर करता है, जिसमें डिस्काउंट होता है वो री इन्वेस्टमेंट रेट पे। ओके, हमने देखा ये अपना डिस्काउंटेड टेक्निक ही है, लास्ट है ये अपना डिस्काउंटेड टेक्निक का लास्ट हम कर रहे हैं एम IRR. तो ये डिस्काउंटेड टेक्निक है, तो ये फ्यूचर कैश फ्लोज को तो कंसीडर करेगा ही, है ना। तो ये ऊपर आएगा और नीचे प्रेजेंट वैल्यू लेंगे हम नेगेटिव कैश फ्लोज का, जो डिस्काउंट होगा आपका किस पे, फाइनेंसिंग रेट पे। फाइनेंसिंग रेट मतलब कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो है आपका। ओके, तो फाइनेंसिंग रेट पे ये आपका डिस्काउंट होकर आएगा। तो ये हो गया फॉर्मूला। और एंड में फिर इस, आप इसको माइनस करोगे किससे, वन से। ओके, माइनस करोगे वन से, ये देख रहे हो N under root F V C F divided by P V C F minus one. Okay, तो इस तरह से आपका चलता है, इस तरह से आपका फॉर्मूला रहेगा एम IRR का। अच्छा, और एक बात, अब देखो क्वेश्चन में अगर ऐसा पूछ दे कि एफ वी फ्यूचर वैल्यू, ठीक है, तो फ्यूचर वैल्यू की जगह लिख दे टर्मिनल वैल्यू, तो कंफ्यूज नहीं होना है, सेम चीज़ें हैं दोनों। टर्मिनल का मतलब होता है एट द एंड, और future value of cash flows तो वो भी आपका एंड ही तो है, एंड में जो आपको कैश फ्लोज आ रहे हैं। ओके, तो फ्यूचर वैल्यू और टर्मिनल वैल्यू सेम है। चलो अब आगे देखते हैं एडवांटेजेस क्या है।
तो ये एडवांटेज क्या है, ये री इन्वेस्ट करता है किस पे, weighted average cost of capital पे। कॉस्ट ऑफ कैपिटल पे ही इसमें री इन्वेस्टमेंट होती है। It assumes that only inflows, जो इनफ्लोज आ रहे हैं वो री इन्वेस्ट होंगे किस पे, weighted average cost of capital पे होंगे। ओके, अच्छा देखो एक और बात, आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल दिया है, अब एग्जाम में अगर एक्सटर्नल कॉस्ट दे दे, ओके, तो कंफ्यूज नहीं होना है, सेम चीज़ें हैं, एक्सटर्नल कॉस्ट बोलो या मार्केट कॉस्ट बोलो, सेम है दोनों, सॉरी तीनों, एक्सटर्नल कॉस्ट बोलो, मार्केट कॉस्ट बोलो या आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल। ओके, तो ये सेम चीज़ें ही हैं। नाउ ये कैलकुलेट करता है रेट्स को इन, एक second, it calculate the rate in percent form. ये परसेंट फॉर्म में रेट को कैलकुलेट करता है। हमने देखा ना हमारा IRR भी रेट्स में आ रहा था और अपना MIRR भी रेट्स में ही आता है। तो जब रेट्स में आता है ना तो ये हम बोला जाता है कि ये बेस्ट मेथड है, क्योंकि इन्वेस्टर्स को रेट्स में परसेंटेज में जब प्रॉफिट मिल रहा होता है तो उनको ज़्यादा सेटिस्फैक्शन होता है। वैसे ये लिखा हुआ है बट ऐसे लॉजिकली देखो तो मतलब मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से इससे अच्छा होता है जब हमें अमाउंट मिलता है, क्योंकि अमाउंट देखकर पता चलता है हाँ मुझे इतना मिला। लेकिन रेट्स में क्या है, कभी अगर प्रॉफिट अप हुआ या प्रॉफिट डाउन हुआ उसके अकॉर्डिंग आपको रेट्स में पैसे मिलेंगे, राइट, रिटर्न मिलेगा, तो वो उतना अच्छा नहीं होता, अमाउंट ज़्यादा अच्छा होता है। बट क्या करूँ, यहाँ पे आपका वही एडवांटेज में दे रखा है, यही एडवांटेज कंसीडर करके चला है इस थ्योरी में, तो हमें ये भी यही लेना पड़ेगा। ओके, नाउ डिसएडवांटेज क्या है, तो harder to calculate than using other methods. दूसरे मेथड्स के, अ, कंपैरिजन में आपका ये हार्ड होता है टू कैलकुलेट, क्योंकि डिस्काउंट करना पड़ रहा है आपको present value, future value, plus आपको, अ, कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी कंसीडर करना है, तो इसलिए ये थोड़ा डिफ़िकल्ट मेथड हो जाता है। नाउ अब भी हम देखेंगे द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक क्या है, relation between IRR, MIRR and KO. इन तीनों के बीच डिफ-, अ, रिलेशन क्या है, internal rate of return, modified internal rate of return and cost of capital. तो एक तो है आपका कि जब MIRR और IRR दोनों ही आपका डिस्काउंट किए जाते हैं डिस्काउंट रेट पे, और जो जब एनपीवी आपका ज़ीरो हो, ओके, दोनों ही यही करते हैं, दोनों ही उसी रेट पे जाते हैं जब आपका एनपीवी ज़ीरो होता है, MIRR और IRR दोनों ही। ओके, अब दूसरा है आपका IRR का जो इन्वेस्टमेंट होता है, IRR method जो हम यूज़ करते हैं, तो IRR में इन्वेस्टमेंट रेट क्या होता है? IRR रेट होता है, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, वही आपका री इन्वेस्टमेंट रेट होता है। अब MIRR method में आपका इन्वेस्टमेंट रेट क्या होता है, तो वो होता है आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल, हमने देखा है ना, कॉस्ट ऑफ कैपिटल होता है। नाउ अभी MIRR IRR के इक्वल कब होता है, तो ऐसे ही क्वेश्चंस पूछते हैं एग्जाम में। तो कब होगा इक्वल? जब आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल IRR के इक्वल होगा। ओके, जब आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब आपने जितना कॉस्ट दिया वो आपका, अब वही अगर आपका IRR के इक्वल हो जा रहा है तो ऑब्वियसली MIRR भी आपका IRR के इक्वल होगा, क्योंकि MIRR आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल के साथ ही तो डील करता है, है ना, तो ये फिर इक्वल होंगे। Now if IRR is greater than cost of capital, अब अगर IRR आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल से ज़्यादा हो तो क्या होगा, तो आपका IRR भी MIRR से ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि MIRR cost of capital के साथ डील करता है, तो जब IRR ही ज़्यादा हो जा रहा है कॉस्ट ऑफ कैपिटल से, तो MIRR से भी तो ज़्यादा ही हुआ ना। ओके, अब दूसरा केस, लास्ट केस क्या है, if IRR is less than cost of capital. अब ये, अ, लगभग इम्पॉसिबल ही है क्योंकि लॉस में नहीं जाती बिजनेस, सब देख कर चलता है, वो लॉस में नहीं करता है। बट अगर ऐसा होता है, मतलब IRR अगर आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल से कम हुआ तो मतलब आपका IRR M R, MIRR से भी कम होगा। ओके, MIRR से भी कम होगा। But this situation is very rare, बहुत कम ही ऐसा होता है क्योंकि ये तो खुद ही में मॉडिफाइड वे है, इससे ये ओके, तो इसलिए IRR में IRR cost of capital से कम नहीं लेते हैं हम। ओके, चलो, so that's all for today's class. I hope आपको क्लास अच्छी लगी हो और मिलेंगे फिर हम नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। फिलहाल इसकी पीडीएफ नोट्स आपको कहाँ मिलेंगी, तो इसके नोट्स मिल जाएंगे आपको मेरे Telegram channel target NET JRF with We Learning पे। ओके, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। यहाँ अपने एक डिस्कशन ग्रुप भी है जहाँ मैं आपको एमसीक्यूज़ करवाती हूँ, paper 1 and paper 2 commerce का भी एमसीक्यूज़ होता है रेगुलरली, तो आप वो देख सकते हो, वहाँ से एक्सेस ले सकते हो उसका for your better practice. And Instagram पे Barnwal zero one two and Facebook page पे We Learning करके सर्च करो, यहाँ से आप मुझे फॉलो कर सकते हो। और क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करके ही जाना, और चैनल को अब तक भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, बेल बटन पे भी क्रे-, क्लिक कर लेना सो that आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें मेरे क्लासेस की। और क्लास अच्छी लगी हो, रिलेवेंट यूज़फुल लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना।
सो दैट वो भी इन फ्री क्लासेस का बेनिफिट ले सकें। So that's all for today's class. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। Thank you, keep learning.